नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का cgpsc knowledge hub के इस यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम छत्तीसगढ़ की क्लास ले रहे हैं एडी ADEO के लिए, उसके अलावा और भी एग्जाम जो CGPSC CGVYAPAM के होते हैं उसके लिए। तो उसमें मेरा एक जो दूसरा क्लास था छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति और विस्तार पर, जो आज आपके लिए मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ, और ये मुझे लगता है कि आपको ज़रूर देखनी चाहिए। ये अपडेटेड है, पहले भी मैंने डाला है पर उससे कई ज़्यादा अपडेट इसमें मिलेगा आपको। और वीडियो को अगर आप अंत तक देखते हैं तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। अगर आप एग्जाम की तैयारी नहीं भी करते हैं, अगर जानना चाहते हैं छत्तीसगढ़ के भूगोल के बारे में, तो वीडियो को जरूर देखें, लाइक शेयर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। चलिए, छत्तीसगढ़ की भौगोलिक स्थिति विस्तार समझने से पहले मैं आपको थोड़ा सा लेके चलती हूँ विश्व पे। ये छोटा सा एक इंट्रो रहेगा शुरुआती, उस पर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आपको बाकी चीजें जल्दी समझ में आ जाएगी। जैसे अगर आप पृथ्वी की बात करें तो दो तरीके से देखते हैं पृथ्वी, एक बार देखते हैं गेंद की तरह, एक बार देखते हैं खरबूजे की तरह। दोनों को अगर देखो तो पहला वाला जो है खरबूजा जैसा दिख रहा है, दूसरा वाला गेंद जैसा। बात अगर मैं करूं तो जो पहला वाला है, ठीक है, ये वाला जो हिस्सा है और इसी के जस्ट अपोजिट नीचे वाला हिस्सा होगा, ये आपके दोनों पोल्स कहलाते हैं। दूसरे में भी देखो, ये उत्तरी ध्रुव है क्योंकि उत्तर में है और ये दक्षिणी ध्रुव है क्योंकि दक्षिण में है। ये दोनों टिप बिंदु जो है पोल कहलाते हैं, जहाँ पे हमेशा जो है बर्फ जमी रहती है, तापमान बहुत कम रहता है यहाँ पे, सूर्य की किरणें भी बहुत कम पड़ती है, इसलिए ठंडी जगह रहती है, ध्रुव बोला जाता है इनको। दो पोल में बांटा गया है। अगर मैं इसको बात कर लेती हूँ इसको, ये बॉल वाले टुकड़े को, तो अगर हम इसको बीच से डिवाइड करें, बीच से डिवाइड करें मतलब एक ऐसे पॉइंट से डिवाइड करें जो दो भागों में बटे, मध्य से डिवाइड करें यानी कि भूमध्य रेखा से। भूमध्य रेखा को ही विषुवत वृत्त या विषुवत रेखा भी कहा जाता है, जिसको जीरो डिग्री मान लिया जाता है। इस जीरो डिग्री के आ, से अगर आप दो पार्ट में इसको डिवाइड करो, किसको, पृथ्वी को, यानी कि एक गेंद को, तो दो पार्ट में वो बढ़ सकता है। उत्तर की ओर का हिस्सा उत्तरी ध्रुव, सॉरी उत्तरी गोलार्ध, और दक्षिण के ओर का हिस्सा जो है दक्षिणी गोलार्ध के नाम से जाना जाएगा। अब देखें तो जीरो डिग्री से अगर हम साढ़े तेईस डिग्री उत्तर की ओर देखेंगे तो कर्क रेखा मिलेगी और दक्षिण की तरफ देखेंगे तो मकर रेखा मिलेगी। ये दोनों रेखाएं अपने आप में इंपॉर्टेंट है और ये जो रेखाएं हैं, है ना, खींची गई है आड़ी आड़ी रेखाएं, ये काम क्या आती है, ये जलवायु और तापमान जो आपका निर्धारण होता है, जलवायु का या तापमान का जो निर्धारण होता है, है ना, या मौसम का निर्धारण बोल सकते हो आप, ये पूरा पूरा डिपेंड करता है इन्हीं आड़ी खींची हुई लाइनों पर, है ना। तो हमेशा देखोगे यहाँ पे विषुवत वृत्त पे सूर्य जो है, यहाँ पे सूर्य की किरणें बराबर पड़ती है तो वर्ष भर तापमान सामान्य सा बना रहता है। जैसे जैसे आप ऊपर जाते जाओगे तो जैसे उष्णकटिबंधीय पार करोगे तो उस शीतोष्ण आएगा, जो की ठंडा और गर्मी का मिश्र रहेगा और उसके ऊपर शीत कटिबंध आएगा, है ना। और नीचे जाओगे तो भी सेम वैसे ही प्रोसेस चलेगा, अंत में ध्रुव में जाके तापमान कम हो जाता है। अब इसका पढ़ने का कारण क्या है हमारे छत्तीसगढ़ में, तो ये जो चीजें हैं, ये रेखाएं हैं, ये कहीं ना कहीं भारत की और भारत के साथ साथ छत्तीसगढ़ की जो जलवायु दशाएं हैं उसका निर्धारण करती है, इसलिए इसको पढ़ना जरूरी है।
आड़ी खींची हुई लाइनों को पृथ्वी पर जो खींची गई है उसको अक्षांश रेखा कहते हैं। अगर हम इसको काउंट करें तो जीरो डिग्री ये अपने आप में एक रेखा, इसके उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में नब्बे नब्बे रेखाएं मिलेगी, तो ये टोटल मिला के हो जाएंगी एक सौ इक्यासी अक्षांश रेखाएं। दो अक्षांशों के बीच जो, जो मतलब दो डिग्री जो है ऐसे बढ़ते जाएगा, जीरो से एक, एक से दो, दो से तीन, इस तरीके से। तो दो जो अक्षांश है, दो अक्षांशों के बीच की जो दूरी है, है ना, वो लगभग होती है एक सौ ग्यारह किलोमीटर। ओके, एक सौ ग्यारह किलोमीटर अगर नहीं दिख रहा होगा तो मैं हट जाती हूँ। दो अक्षांशों के बीच की दूरी एक सौ ग्यारह किलोमीटर होती है और ये एक सौ ग्यारह किलोमीटर, एक सौ ग्यारह किलोमीटर में जो है, रेखाएं जो है बटी रहती है, यानी कि दो, दो डिग्री जो रहेगा अक्षांश रेखा का उसके बीच एक सौ ग्यारह किलोमीटर की जो लंबाई है, अक्षांशीय लंबाई, वो मिलेगी। और ये निर्धारण क्या करता है, जलवायु का, तापमान का, मौसम का निर्धारण करता है अक्षांश रेखाएं। तो अक्षांश रेखाएं में साढ़े तेईस डिग्री ऊपर उत्तरी की ओर कर्क रेखा, अगर साढ़े छह सौ डिग्री पे जाओगे तो आपका ध्रुव वृत्त आ जाएगा, उत्तर ध्रुव वृत्त। वैसे नीचे जाओगे साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण में तो मकर रेखा मिलेगी, उसके नीचे और जाओगे साढ़े छह सौ डिग्री पे दक्षिणी ध्रुव वृत्त मिलेगा। तो ये पूरा बटा हुआ है, इसी में हमारा भारत जो है स्टेबल करता है। दूसरी आ जाओ खरबूजे के टुकड़े पे, ये भी हमारी रेखाएं हैं। तो खरबूजा मतलब ये जो है ऐसे खड़ी खड़ी लाइन खींची गई है, इसको कहते हैं देशांतर रेखा। टोटल तीन सौ साठ खींची जा सकती है, इसलिए तीन सौ साठ देशांतर आप मानोगे। ये काम क्या आता है, समय निर्धारण के हेतु। समय निर्धारण मतलब जो आप समझते होंगे कि दो अलग-अलग जगहों पे टाइम अलग-अलग जोन चलता है, ये कारण क्या है इसका, तो ये आपका है जीएमटी के कारण। जीएमटी मतलब ग्रीनविच मीन टाइम जो होता है, लंदन से खींचा गया एक रेखा है, उसको एक मानक माना गया है और उस वो मानक रेखा अपने आप में किसका प्रकार है, देशांतर का। हमने क्या किया, पृथ्वी को पूरा तीन सौ साठ भागों में बांटा। एक एग्जाम्पल के लिए वो तीन सौ साठ भाग तीन सौ साठ डिग्री के बराबर होते हैं और यही तीन सौ साठ भाग जो है देशांतर कहलाते हैं, ये लाइन जो है दे, देशांतर कहलाते हैं। उन्हीं में से एक को हमने क्या मान लिया, एक परफेक्ट टाइम मान लिया पृथ्वी के लिए, जिसको कहते हैं हम जीएमटी। तो ये देशांतर का पार्ट है, ये लंदन से खींचा गया है। अब लंदन में हम मान के चलते हैं कोई टाइम हुआ है, अब उसके अकॉर्डिंग लंदन जितने डिग्री पर है उसके अकॉर्डिंग मान लो हमने उसको जीरो डिग्री मान लिया, किसी को भी हम जीरो डिग्री मान लेते हैं, तो जीएमटी को मान ले हमने जीरो डिग्री माना, तो जैसे जैसे बढ़ते जाएगा एक दो तीन चार पांच, हर एक डिग्री पर चार मिनट का फर्क दिखेगा आपको, मतलब जो समय है वो चार मिनट के अंतराल में चलते रहेगा। अब ये कैसे देखेंगे, ऐसा नहीं कि घड़ी के टिक टिक चार मिनट पहले पीछे होगी आगे होगी, वैसा नहीं। सूर्य की जो डूबने की स्थिति है वो हर चार चार मिनट जो है बढ़ते जाएगी हर एक डिग्री के साथ साथ। इसीलिए अरुणाचल प्रदेश और गुजरात दोनों का टाइम में डिफरेंस होता है। ओके, ध्यान रखिएगा इस चीज को, है ना। तो हम जो है, चूंकि हमारा पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रहा है, इसलिए हम पश्चिम से पूर्व की ओर काउंट करते हैं देशांतरों को। लेकिन अरुणाचल प्रदेश में पहले सुबह होती है और गुजरात में थोड़ा दो घंटे लेट से सुबह होती है। और इलाहाबाद, नैनी या जिधर हम लोग रहते हैं लगभग उधर देखोगे आप तो एक घंटा फर्क रहता है दोनों टाइमों से, है ना। तो जैसे अरुणाचल प्रदेश में सूर्य उगा, एक घंटे बाद हमारे यहाँ उगेगा, उसके एक घंटे बाद गुजरात में। तो गुजरात और अरुणाचल प्रदेश में दो घंटे का डिफरेंस है और आईएसटी की बात करेंगे तो दोनों के साथ एक एक घंटे का आगे पीछे वो चलते रहेगा, ठीक है। तो ये दोनों के निर्धारण के लिए जरूरी है। तो समय निर्धारण के लिए देशांतर रेखा कितनी है, 360, इसी में आता है जीएमटी जो कि लंदन से खींचा गया है। तो ये दोनों टॉपिक हुआ। अब आगे मैं आपको बताती हूँ इसके हमारे यहाँ जानने के क्या रीजन है, इसको हमको पढ़ने के क्या रीजन है। ये अगर आप समझ गए तो बहुत अच्छे समझ जाएंगे। जैसे हम बात करते हैं पृथ्वी की, पृथ्वी में अगर देखोगे वर्ल्ड का मैप है, ये वर्ल्ड ऐसा दिखता है, इसमें ये सारी रेखाएं खींची जाती है। जैसे ये वाला कौन सा है, जीरो डिग्री, जिसको आप क्या बोलते हो, भूमध्य रेखा, है ना, विषुवत रेखा है, भूमध्य रेखा। इसके ऊपर आप साढ़े तेईस डिग्री पे या तेईस से एक बटे दो डिग्री बोल सकते हो, कर्क रेखा लेते हो। ये कर्क रेखा की अगर आप स्थिति देखो और भूमध्य रेखा की स्थिति देखो, अभी इन दोनों को ही ज्यादातर फोकस करो। मान लो ये वर्ल्ड के हिसाब से वैसे भारत का मैप गलत बनता है, पर यहाँ पे भारत को देखो, कर्क रेखा पर स्थित है और ये भूमध्य रेखा से ऊपर है, यानी कि जीरो डिग्री इसका शुरुआत नहीं हो सकता, इसलिए आठ डिग्री चार मिनट हम लेते हैं। ओके, पहले छह डिग्री चार मिनट था, अब आठ डिग्री चार मिनट लेते हैं। तो ये आठ डिग्री से शुरू होगा, इधर खत्म होगा, इस तरीके से लेते हैं। तो एक कर्क रेखा का निर्धारण हुआ। उसके बाद नीचे देखेंगे तो मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री पे है, ये भी नीचे दक्षिण की ओर पर हमारे यहाँ यहाँ पे अभी काम करना ही है, पर ये भी जरूरी है जानना। ओके, बाकी उत्तरी ध्रुव भी साढ़े छह सौ डिग्री पे, दक्षिणी ध्रुव साढ़े छह सौ डिग्री पे है और उत्तर ध्रुव ऊपर में है, दक्षिणी ध्रुव नीचे में है। उसका जो है आपको यही है कि वो दोनों जगह जो है ठंडी जो है आपको देखने को मिलेगी, शीत ऋतु वहां पे हमेशा बनी रहती है। अब भारत की स्थिति को अगर देखो अक्षांश देशांतर में, और हम इसको चार भाग में इस पृथ्वी को बांट दो, इसको मान लें ऐसे, तो ये पूर्व होगा, ये पश्चिम होगा, ये उत्तर होगा, ये दक्षिण होगा। अब देखो अक्षांशीय स्थिति देखोगे, उत्तर अक्षांश में है तो उत्तरी अक्षांश लेंगे। देशांतरीय स्थिति देखो कहाँ पे मिल रहा है, ऐसे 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 अगर आप बांटोगे तो पूर्व दिशा में दिख रहे हैं, भले पूर्वोत्तर दिख रहा है बट पूर्व साइड दिख रहा है, इसलिए हम देशांतर को पूर्वी देशांतर मानते हैं। एक कारण यह भी है, देशांतर ऐसे खड़ी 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 खींचा गया है तो ये पूर्व है, ये देशांतर का पश्चिम है तो पूर्व साइड में है तो पूर्वी देशांतर, और अक्षांश है तो उत्तरी अक्षांश लिया जाता है, याद रखना, उत्तरी अक्षांश और पूर्वी देशांतर, है ना। तो ये आपका भारत की स्थिति क्या है, उत्तरी अक्षांश और पूर्वी देशांतर पर स्थित है, ऐसा आप बोल सकते हो, है ना। तो अब देखते हैं इसका जो है काउंट कैसे करते हैं और हम किस प्रकार से लेंगे। थोड़ा सा मैं भारत का दिखा देती हूँ, ऐसे गुजरता है यहाँ से। तो भारत की स्थिति में थोड़ा सा देखोगे तो जैसे भारत है, पहले कर्क रेखा गुजरी, कर्क रेखा, कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है ना, कोई जरूरत नहीं है ट्रिक व्रिक के पीछे भागने का, दिमाग से लगाओ। गुजरात एंट्री करेगा, हल्का सा राजस्थान, ठीक है, तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, तो गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, है ना, जीआरएमसी, ठीक है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। अब फिर से पकड़ो, झारखंड, उड़ीसा, बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, ठीक है, झारखंड।
सॉरी झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, वो उड़ीसा गलत हो गया था मेरे से, ये झारखंड है ना, वेस्ट बंगाल, उसके बाद त्रिपुरा और मिजोरम, है ना, ये वेस्ट बंगाल एक ही में है, ठीक है। ये जे डब्ल्यू भी बोल सकते हो, जे डब्ल्यू टी एम, है ना, तो G R G R M C J W T M, इस तरीके से मतलब कर सकते हो, या फिर डायरेक्ट पढ़ो गुजरात, राजस्थान, देन आएगा एमपी, बगल में आएगा सीजी, बगल में आएगा झारखंड, इतना को पकड़ लोगे, फिर वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम, टोटल आठ राज्य जो है आएगा इसमें, याद रखना, ठीक है। कर्क रेखा आठ राज्यों से। अब कर्क रेखा की बात करें तो देखो सबसे पूर्व पश्चिमी बिंदु भी जानना जरूरी है। तो हमारे यहाँ पश्चिम से पूर्व की ओर पृथ्वी घूम रही है, तो पहले हम अड़सठ डिग्री सात मिनट यानी कि जो गौर मोता है कहाँ पे आपका गुजरात में, ये हमारा क्या हुआ पश्चिमतम बिंदु। अब यहाँ से पृथ्वी ऐसे घूम रही है, यानी कि रेखा बढ़ते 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 लास्ट में आएगी संतानवे पच्चीस, अड़सठ सात से संतानवे पच्चीस पूर्वी देशांतर पे भारत स्थित है, जिसका पूर्वी बिंदु है किबितु, पूर्वी बिंदु, पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश, लेकिन पूर्वी बिंदु किबिथु, किबिथु भी कहा जाता है इसको, याद रखना। वैसे ही हमारे यहाँ एक आईएसटी लाइन होती है जो कि जीएमटी का पार्ट है। जो जीएमटी है ना वो हमारे यहाँ भारत से भी आईएसटी के रूप में गुजरती है और ये हमारे यहाँ नैनी इलाहाबाद से होकर गुजरती है। और इसी का, इसी में अगर बात करूं इस आईएसटी की, तो इस आईएसटी के अकॉर्डिंग आपको एक चीज और समझना है, वो है आपका देशांतर रेखा। देशांतर रेखा उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है उस पर फोकस करती है। तो उत्तरी बिंदु सैंतीस छह इंदिरा कॉल है और दक्षिणी बिंदु आठ चार केप कोमोरिन है। पहले छह चार था जो आपका ग्रेट निकोबार से शुरू होता था पिग्मेलियन पॉइंट से, अभी जो है ये केप कोमोरिन कन्याकुमारी से शुरू होता है। तो इस पॉइंट से आप एक चीज और समझिए, पूर्वी राज्य अरुणाचल प्रदेश, पश्चिमी राज्य गुजरात, सबसे पश्चिम सुदूर पश्चिम, सुदूर जो है पूर्वी बिंदु किबिथु संतानवे पच्चीस, सुदूर पश्चिमी गौर मोता जो है स्थल है अड़सठ सात पे, सुदूर उत्तरी स्थल है इंदिरा काल या सुदूर उत्तरी राज्य बोल सकते हो आप, जैसा भी हो, लेकिन कश्मीर को ही लोगे आप, ठीक है। सैंतीस छह पे स्थित है और आठ चार सुदूर जो है आपका दक्षिणी बिंदु केप कमोरिन और आपका सुदूर दक्षिणी राज्य है तमिलनाडु। अब आईएसटी की बात और कर लेते हैं, जैसे ये आईएसटी है, है ना, साढ़े बयासी डिग्री जो है उस पे साढ़े बयासी डिग्री पर स्थित है ये आईएसटी जो है, तो साढ़े बयासी मतलब eighty two point three zero या फिर ऐसा भी लिख सकते हो, थ्री जीरो लिखा जाता है, याद रखना हाफ को जब इसकी बात करेंगे तो, है ना। तो ये साढ़े बाई साढ़े बयासी डिग्री पर स्थित है। अब साढ़े बयासी डिग्री पर ये नैनी इलाहाबाद से गुजर रही गुजर रही और गुजर के जाती है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के हिस्सा है कोरिया, कोरिया का है आपका एरिया बालम पहाड़, सोनहट के क्षेत्र में पड़ता है। वहां पर ये दोनों एक दूसरे को काटती है, कर्क रेखा से जो है कटान होता है। और छत्तीसगढ़ हमारा एकमात्र राज्य है जहां पर कर्क रेखा और आपका आईएसटी जो है एक दूसरे को काटते हैं पूरे भारत में, याद रखिएगा ये पॉइंट को, ओके। अब बात कर लेते हैं छत्तीसगढ़ की।
छत्तीसगढ़ अभी आप देख पा रहे होंगे, ये भी आपका पूर्वी देशांतर उत्तरी अक्षांश पे ही बटा रहेगा, इसको भी वैसे ही पढ़ना है आपको। अब बात इसमें कर ही लिया है तो पहले देख लेते हैं कैसे बटेगा। जो सबसे पहले देखते हो ये वाली रेखा, ये है आपका कर्क रेखा। कर्क रेखा यानी कि साढ़े तेईस डिग्री की रेखा जो गुजर रही कहाँ से, एमसीबी, कोरिया, सूरजपुर और बलरामपुर, यानी कि चार जिलों से। ओके, उसके बाद अब बात करें हम आईएसटी की, जो ये वाली लाइन है ये है आपका आईएसटी, ये वाली लाइन क्या है, आईएसटी है, ठीक है। तो इसकी बात कर लूं तो ये देखिए ये आईएसटी आ रही है सूरजपुर, सूरजपुर के बाद आ रही है कोरिया, कोरिया के बाद वापस सूरजपुर पे कट रही है, देन कोरबा, जांजगीर चांपा, बलौदा बाजार, महासमुंद और गरियाबंद। एक दो तीन चार पांच छह और ये आपका सात, ओके, सात जिलों से आपका आईएसटी गुजरेगी। ओके, अब इसी में देखिए पूर्वी और पश्चिमी कैसे डिसाइड करोगे, तो वही आपका देशांतर लाओगे तो अस्सी पंद्रह ये यहाँ से शुरू हो रही है देशांतर से चौरासी पच्चीस पूर्वी देशांतर, उसी तरीके से अक्षांशी सत्रह छियालीस उत्तरी अक्षांश से चौबीस पांच उत्तरी अक्षांश तक छत्तीसगढ़ की जो स्थिति है वो है, ठीक है। तो छत्तीसगढ़ की स्थिति क्या है, अक्षांश में सत्रह छियालीस से चौबीस पांच और देश उत्तरी अक्षांश और देशांतर में अस्सी पंद्रह से चौरासी पच्चीस पूर्वी देशांतर पर छत्तीसगढ़ स्थित है। जहां सुदूर पूर्वी जिला है जशपुर, सुदूर पश्चिमी जिला है बीजापुर, सुदूर उत्तरी जिला है बलरामपुर और सुदूर दक्षिणी जिला है सुकमा, ठीक है। अलग अलग गांव है, जैसे गिरला जशपुर का सुदूर पूर्वी स्थल है, है ना, तो सुदूर पश्चिमी स्थल यहाँ पे भद्रकाली है, ऊपर सुदूर उत्तरी स्थल सुंदरी गांव है, तो सुदूर दक्षिणी स्थल कोंटा है, इस तरीके से। और तहसील भी हम ले सकते हैं अलग अलग अकॉर्डिंग, जिसको हम आगे देखेंगे। उसके अलावा एक चीज और याद रख लेना, पूर्व से पश्चिम की जो लंबाई है या चौड़ाई उसको बोल सकते हो 435 किलोमीटर है, तो उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है, अक्षांशीय लंबाई, वो 700 किलोमीटर है। अक्षांशीय लंबाई मतलब अक्षांश के अकॉर्डिंग जो लंबाई है, और देशांतरी लंबाई मतलब देशांतर पे कितना चौड़ा है छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ की जो देशांतरी लंबाई है वो कम है, 435 किलोमीटर है, वो अक्षांश पे ज्यादा लंबा है 700 किलोमीटर। चलो अब आगे हम इसी पे बढ़ते हैं, जो पॉइंट्स है उस पे क्लियर कर लेते हैं। जैसे छत्तीसगढ़ के क्षेत्रफल एक पैंतीस एक सौ इक्यानवे, याद करने का सबसे अच्छा तरीका एक लाख पैंतीस हजार एक सौ इक्यानवे या एक लाख पैंतीस हजार को एक दशमलव थ्री फाइव लाख लिखा लिखा रहेगा तो भी वो सही होगा। एक सौ इक्यानवे की जगह एक सौ बयानवे तिरानवे चौरानवे लेता रहता है। भारत के क्षेत्रफल का 4.11% है। ओके, कितना परसेंट है? 4.11%। और ये प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है, यानी कि गोंडवाना लैंड का पार्ट है। कौन सा लैंड का? गोंडवाना लैंड से ही प्रायद्वीपीय पठार बना, जो बीच का हिस्सा है, सबसे बड़ा प्राकृतिक प्रदेश है भारत की दिशा में, उसी के बीच में छत्तीसगढ़ मध्य में, यानी कि हृदय स्थल पर आप बोल सकते हो, स्थित है हमारा छत्तीसगढ़। याद रखिएगा इस पॉइंट को, है ना। और ये नौवां बड़ा राज्य है। नौवां बड़ा राज्य कैसे है? राजस्थान, क्षेत्रफल वाइज राजस्थान सबसे बड़ा, फिर मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, फिर उत्तर प्रदेश। ओके, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, ये चार। फिर गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश को पकड़िएगा, देन आएगा उड़ीसा और उसके बाद आएगा छत्तीसगढ़। नौवां राज्य हुआ है ना। आठवां क्या है? उड़ीसा है, इसको साथ में पड़ोसी को ध्यान रखना। उसका दसवां तमिलनाडु में भी आता है, एक बार और चेक कर लीजिएगा। ओके, छत्तीसगढ़ बंगाल की खाड़ी से यानी कि समुद्र तल से कितनी ऊंचाई पर है, कितनी दूरी पर है, दोनों को देख ले तो दूरी देखेंगे तो 400 किलोमीटर की दूरी है, 400 किलोमीटर से ज्यादा दूर है। और अगर लंबाई की बात, मतलब ऊंचाई की बात करें, ऊंचा है इसका स्थल कितना, तो 500 मीटर समथिंग ऊंचा है। तो 400 किलोमीटर की लंबाई पर स्थित है, दूरी पर स्थित है, और 500 मीटर ऊंचाई पर स्थित है समुद्र तल से। छत्तीसगढ़ में जो देखोगे तो पश्चिमतम बिंदु से पूर्व बिंदु तक अगर आते हो, है ना, तो आपको 16 मिनट 36 सेकंड का टाइम जो है करना पड़ेगा, बिताना पड़ेगा, ठीक है। जो 80 15 84 25 है ना, उस बीच में 16 मिनट 36 सेकंड का टाइम लगेगा अंतराल। उसके बाद छत्तीसगढ़ से लगा हुआ राज्य देखोगे तो सबसे बड़ा राज्य है मध्य प्रदेश और सबसे छोटा है झारखंड। अगर क्षेत्रफल वाइज देखोगे, उनके पड़ोसी राज्यों को अगर आप कम जमाते हो, मैं ट्रिक बता दूंगी। और छत्तीसगढ़ से लगा हुआ सबसे बड़ा राज्य जनसंख्या वाइज देखोगे तो यूपी है, याद रखना। और सबसे छोटा जनसंख्या वाइज आपका वही झारखंड ही है। बाकी अंतिम अगर सीमा देखोगे सुकमा की, सुकमा से जो है अंतिम सीमा का निर्धारण होता है हमारे छत्तीसगढ़ का। ऐसा नहीं है कि ऊपर को आप अंतिम सीमा मान लो, आप किसको मानोगे? सुकमा को ही अंतिम सीमा मानोगे, किसकी? छत्तीसगढ़ की, याद रखिएगा। जैसे ये वाला पॉइंट जो है मैप में मैं थोड़ा सा बता देती हूँ तो ज्यादा अच्छे से और क्लियर हो जाएगा आपको। तो ये वाला मैप जैसे देखो, अलग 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 जो है बना हुआ है, इस पे आप देख पा रहे होंगे सारे जगह अलग अलग हैं, है ना। तो ये अलग पड़ोसी राज्यों के साथ ये मैप जो है आपको लगभग दिखाई दे रहा है। अब मैं थोड़ा सा इसको दिखाती हूँ आपको जिससे और क्लियर हो जाए। जैसे क्षेत्रफल के आधार पे मध्य प्रदेश सबसे बड़ा है, फिर महाराष्ट्र है, फिर उत्तर प्रदेश है ना। तो मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, देन आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, झारखंड। इसको मैं बताती हूँ हमेशा मुआ और टीजे करके, है ना। तो Madhya Pradesh, Maharashtra, U for Uttar Pradesh, A for Andhra Pradesh, O for Orissa, T for Telangana, J for Jharkhand. ये क्षेत्रफल वाइज है। और जनसंख्या के आधार पर देखोगे तो यूपी, फिर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, है ना, और उसके बाद आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, झारखंड, है ना। ये चार तो टॉप फोर जो नीचे ही रहते हैं और ऊपर का बस जो है ना, सॉरी ये चार जो है नीचे के वो सेम ही रहेंगे लगभग लगभग। आपको इसमें थोड़ा सा बदलना है। तो यूपी पहले आ जाएगा, फिर महाराष्ट्र आ जाएगा, फिर मध्य प्रदेश, फिर वही आपका जो है आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, झारखंड, जिसको उमा और टेजे करके आप याद कर सकते हैं। तो उमा और टेजे क्षेत्रफल वाइज और जनसंख्या वाइज उमा ओटे जी करके। अब ये हो गया हमारा इसका क्रम। अब मैं थोड़ा सा और कुछ पॉइंट पे डिस्कस कर लेती हूँ जो आपके लिए जरूरी है। जैसे सुदूर पूर्वी जिला जशपुर है, तहसील लेगा तो जशपुर नगर, पूर्वोत्तर बिंदु बोलेगा तो गिरला, पश्चिमी में जिला बोलेगा तो बलरामपुर, तहसील सॉरी जिला बोलेगा तो बीजापुर, तहसील बोलेगा तो भोपालपट्टनम, और बिंदु बोलेगा पश्चिम का तो भद्रकाली। सारी चीजों को ध्यान रखना। सुदूर उत्तरी जिला बोला तो बलरामपुर, तहसील बोला तो रामानुजगंज, और अगर स्थल बोला तो सुंदरी गांव। सुदूर दक्षिणी जिला बोला तो सुकमा, तहसील बोला तो कोंटा, और बिंदु बोला तो भी कोंटा ही आएगा। तो ये क्वेश्चन उठा सकता है। उसके अलावा सबसे अधिक जिला कौन स्पर्श करता है, तो दो राज्य है, लेकिन कभी एक का नाम दिया हो तो उड़ीसा को पहला प्रेफरेंस देना, ज्यादा लंबी सीमा लगती है। लेकिन एमपी भी आपका नौ नौ लोग है पकड़े हुए हैं। सबसे कम आंध्र प्रदेश और यूपी है। अगर दोनों में किसी एक को प्रेफरेंस देना हो तो आंध्र प्रदेश को दीजिएगा, क्योंकि कम सीमा बनाती है। ओके, किस जिले की सीमा सर्वाधिक किसी अंतर्राज्यीय सीमा से लगी हुई है, ये बोला जाए तो बलरामपुर, ज्यादा लंबा सीमा है अंतर्राज्यीय सीमा बलरामपुर की, और सबसे कम है धमतरी की, जो कि केवल 12 किलोमीटर उड़ीसा से हल्का सा तरी तरी टच करता है वो। तो बलरामपुर ज्यादा बल वाला, बलशाली है, ज्यादा अंतर्राज्यीय सीमा लिया हुआ है, धमतरी छोटा सा लिया हुआ है। कर्क रेखा के समीप कौन कौन से स्थल है, तो मनेन्द्रगढ़ है। देखो चार तो आपका जिले हैं तो उसी से पकड़ना है, मनेन्द्रगढ़, भरतपुर, ये दोनों जो है कर्क रेखा के ज्यादा समीप है। फिर कोरिया में सोनहट है, बलरामपुर, उसका सूरजपुर में जो है आपका प्रतापपुर है, फिर बलरामपुर और कुसमी, ये जो है एकदम पास पास में आपके कर्क रेखा के समीप में मिल जाएंगे। कर्क रेखा का विस्तार ज्यादातर देखोगे तो बलरामपुर में मिलेगा और कम देखोगे तो कोरिया में देखने को मिलेगा। बलरामपुर में ज्यादा लंबा है सीमा। और मध्य प्रदेश का और छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ के जो है उत्तर पश्चिम में मध्य प्रदेश है और मध्य प्रदेश के दक्षिण पूर्व में आपका छत्तीसगढ़ है। दोनों पॉइंट को याद रखिएगा इसको। बाकी तीन राज्यों को कौन कौन सा जिला स्पर्श करता है, तो सुकमा और बलरामपुर ऐसे हैं जो तीन तीन जो है राज्यों को स्पर्श करते हैं। जैसे बलरामपुर एमपी, यूपी, जशपुर को, सुकमा तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और आपका उड़ीसा, तीनों को टच करता है, है ना। दो राज्यों को स्पर्श करता है, जशपुर, बीजापुर, राजनांदगांव। जैसे जशपुर आपको देखोगे तो उड़ीसा, झारखंड, बीजापुर को देखोगे तो आपका तेलंगाना और महाराष्ट्र को, और राजनांदगांव को देखोगे आप तो महाराष्ट्र और एमपी, तो दो दो राज्यों को स्पर्श करते हैं। बाकी जो है एक एक राज्य वाले हैं। और सीमावर्ती जिले हैं, जैसे कि सीमावर्ती जिलों में देखोगे तो 22 जिले ऐसे हैं जो सीमाओं पे लगे हुए हैं, है ना। ऊपर से पकड़ते हैं कोरिया, सूरजपुर, बलराम, फिर एक और पकड़ लो एमसीबी को, जो नीचे डाला है मैंने उसको ऊपर पकड़ लो, है ना। तो, तो एमसीबी, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, फिर जसपुर, फिर इधर नीचे आओ रायगढ़, फिर महासमुंद, फिर गरियाबंद, धमतरी, कोंडागांव, बस्तर, सुकमा, फिर ऊपर बढ़ो बीजापुर, नारायणपुर, कांकेर, देन मोहला मानपुर चौकी के बाद राजनांदगांव, कवर्धा, मुंगेली और जीपीएम, ऐसा ले सकते हो। एक केसीजी वो, वो कर ली, राजनांदगांव के बाद केसीजी, देन कवर्धा, मुंगेली, गौरेला, पेंड्रा मरवाही। पर मैंने ये अपडेट किया है तो मैंने केसीजी, एमसीबी, सारंगढ़, बिलाईगढ़ एक जो छूट गया था मोहला मानपुर चौकी, इसको लास्ट में डाल दिया है। तो जो चार हमारे नए जिले बने, पांच में से जो चार जिले बने हैं उसको आप किस में जोड़ दोगे, आपके पुराने डेटा में, तो बाईस सीमावर्ती जिले मिल जाएंगे अट्ठारह के जगह में। ओके, आप इसको एक बार मैप पे घूमिएगा तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जिस भी राज्य का अगर सीमा बाहरी सीमा को टच करता है तो उससे बनने वाला जिला अगर बाहरी साइड से बन रहा है तो पक्का वो भी अंतर मतलब सीमावर्ती जिला होगा। भू आवेष्टित जिला में एक बढ़ा है, वैसे तो मैं हमेशा संभाग वाइज बताती हूँ, तो सरगुजा संभाग से सरगुजा है, बिलासपुर से कोरबा, बिलासपुर, जांजगीर चांपा है, रायपुर से बलौदा बाजार, रायपुर है, और दुर्ग से बेमेतरा, दुर्ग बालोद है, इधर दक्षिण में दंतेवाड़ा है। एक बिलासपुर संभाग में और बढ़ गया है सक्ती, तो बिलासपुर, जांजगीर, कोरबा और सक्ती, चार भू आवेष्टित जिले मिलते हैं कहाँ पर, बिलासपुर संभाग में। ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है, सबसे ज्यादा भू आवेष्टित जिले किस संभाग में है, तो बिलासपुर संभाग में। याद रखना चार हो गए हैं, कोरबा, बिलासपुर, जांजगीर चांपा और सक्ती। अब बात कर लेते हैं सीमाओं की, तो पूर्व में उड़ीसा है, उड़ीसा नौ जिलों से टच करता है, जशपुर, रायगढ़, महासमुंद है ना, उसके बाद गरियाबंद, धमतरी, कोंडागांव, बस्तर, सुकमा तक, और सारंगढ़ बिलाईगढ़, क्योंकि रायगढ़ से अलग हुआ है, नीचे पार्ट ऑलरेडी सारंगढ़ वाला क्षेत्र जो है पहले टच में था। फिर पश्चिम या दक्षिण पश्चिम, यहाँ पे पश्चिम भी ले सकते हो दक्षिण पश्चिम भी ले सकते हो, दोनों में आएगा ये। महाराष्ट्र है, स्पेशली दक्षिण पश्चिम, स्पेशली पश्चिम एरिया बोल सकते हो। तो बीजापुर, नारायणपुर, कांकेर, राजनांदगांव, मोहला मानपुर चौकी ये महाराष्ट्र से टच करता है। उत्तर में उत्तर प्रदेश बलरामपुर से, दक्षिण में आंध्र प्रदेश और जो है सुकमा से टच करता है। उत्तर पूर्व में झारखंड है, बलरामपुर जशपुर से लगा हुआ है। पश्चिमोत्तर या फिर आप कह सकते हो पश्चिम क्षेत्र थोड़ा, थोड़ा सा एमपी से लगता है, जो नौ जिलों साथ है, एमसीबी, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, राजनांदगांव, कवर्धा, मुंगेली, जीपीएम और केसीजी, ये पूरा एरिया ही आपका किससे रिलेटेड है, आपका मध्य प्रदेश से है, जो नौ जिलों को वो भी टच करता है। बाकी हमारे यहाँ प्रायद्वीप पठार का हिस्सा मैं पहले बता चुकी हूँ, रिपीट हुआ है। हिप्पो कैंपस की आकृति में जो है हमारा छत्तीसगढ़ है, इसकी आकृति हिप्पो कैंपस है, है ना। समुद्री घोड़ा, सी हॉर्स जिसको कहते हैं, हिप्पोपोटेमस मत लीजिएगा, वो दरियाई घोड़ा है। भू आवेष्टित राज्य है, है ना, हमारे यहाँ जैसे हरियाणा भू आवेष्टित राज्य है, झारखंड भू आवेष्टित राज्य है, वैसे छत्तीसगढ़ भी भू आवेष्टित राज्य है, एमपी जैसे है, है ना। देशांतरीय विस्तार 435 किलोमीटर की तुलना में अक्षांशीय विस्तार 700 से जो 800 किलोमीटर है, यानी कि लंबाई, अक्षांशीय लंबाई ज्यादा दिखाई देती है। कर्क रेखा और भारतीय मानक समय रेखा कटान बिंदु पूरे भारत में हमारे छत्तीसगढ़ में ही आता है, जो कि कोरिया जिले का सोनहट पर स्थित बालम पहाड़ है। क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। और दोनों ही यहाँ से अगर वो कोई कोई जगह पूछो तो कर्क रेखा और आईएसटी, ये दो जगह है, दो जिले ऐसे हैं जहां दोनों ही गुजरती है, जिसमें से है कोरिया और सूरजपुर। ये दोनों जिले ऐसे हैं जहां कर्क रेखा और आईएसटी दोनों ही गुजरते हैं। तो एक आपका स्थिति विस्तार से क्वेश्चन हुआ। नेक्स्ट वीडियो के लिए रेडी रहिएगा, जहां पे हम प्रशासनिक चीजों के बारे में बात करेंगे, तहसील, उपखंड, अनुसूचित जिले, अनुसूचित क्षेत्र, ये सबसे क्वेश्चन आया हुआ है। cgpsc में भी पूछा जा चुका है। तो माडा क्षेत्र क्या है, जैविक जिले क्या है, सारी चीजों के बारे में छत्तीसगढ़ का टॉपिक रहेगा। तब तक के लिए हम जो है यहाँ पे विदा लेते हैं। पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और हमारे साथ जुड़े रहिए सारे अपडेट्स के लिए, एग्जाम से रिलेटेड हो या नॉन एग्जाम हो, सारी चीजें आपको यहाँ पे कंटेंट अवेलेबल रहती है। तो cgpsc knowledge hub के साथ अपने नॉलेज को जो है अप करिए। धन्यवाद। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।